नमस्कार दोस्तों, मैं रोहन शर्मा स्वागत करता हूं सभी का आपके अपने चैनल Jyotish & Vastu में। कैसे हैं आप सभी? आज हम यहां पर बात करने वाले हैं November2024 के बारे में। नवंबर का ये महीना 12 राशियों के लिए कैसा जाने वाला है, किस तरह की चीजें आपको करनी है, किन चीजों से आपको बचना है, कहां पर फोकस रहेगा तो आपको फायदा मिलेगा, सारी जानकारी देखने को मिलेगी इस वीडियो में। अंत तक देखिएगा ताकि कोई भी चीज आपसे मिस ना हो जाए। नवंबर के महीने में देश और दुनिया में कौन-कौन सी घटनाएं होने वाली है, इसका मैंने एक वीडियो ऑलरेडी दे दिया है आप सभी को, आप उसे जाकर के देख सकते हैं। उसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी, ग्रह कौन से ट्रांजिट कर रहे हैं और उसका देश और दुनिया पर प्रभाव क्या देखने को मिलेगा। आज हम यहाँ पर जो भी राशि बता रहे हैं ये चंद्र राशि के ऊपर आधारित है, इस बात का ध्यान रखिएगा। अपनी कुंडली के हिसाब से मून साइन को पकड़ लीजिए और मून साइन के हिसाब से आप मेरी वीडियो को फॉलो कर लीजिए, आपको फायदा ही मिलेगा, आप नुकसान में नहीं जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि के बारे में। मेष राशि November2024 का ये महीना आप सभी के लिए क्या कुछ लेकर के आ रहा है। नवंबर के महीने में करियर में आपको बेनिफिट्स मिल सकता है, इस तरह के योग बन रहे हैं, बट बहुत ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है। यहां पर अगर आपने मेहनत कर ली तो काफी कुछ अच्छा हो जाएगा, बट अगर मेहनत नहीं करी तो यही समय आपको और ज्यादा कष्ट दे देगा, परेशानियां दे देगा। यहां पर पैसों के लेन देन में या पैसों के एक्सपेंसेस में थोड़ा सा ज्यादा सावधानी रखनी है ताकि आपकी जो, अ, हालत है वो खराब ना हो। आप बैलेंस होकर के चलेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा। रिलेशनशिप में नए रिश्तों के बनने के लिए समय अच्छा नहीं है, मतलब कि अगर यहाँ पर आप कोई रिश्ता देख रहे हैं तो हो सकता है कि आपको निराशा हाथ लगे, बट अगर यहाँ पर आपको कोई भी शादी के लिए प्रपोजल्स अगर आ रहे हैं तो आप उन्हें होल्ड पर रख करके नेक्स्ट मंथ आप सगाई के लिए कोशिश कर सकते हैं, वो आपके लिए अच्छा रहेगा। वैसे ये सारी चीज़ें कुंडली के मुहूर्त पर और आपकी अपनी कुंडली पर ज़्यादा डिपेंड करती है, इस बात का ध्यान रखिएगा। बट रिश्तों के लिहाज से देखा जाए तो थोड़ा सा कठिनाइयों वाला समय है। रिश्तों को बनाने में, रिश्तों को मेंटेन करके चलने में थोड़ी सी मेहनत ज़्यादा लगेगी, इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। इसके अलावा स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा समय है और यहाँ पर बीमारियां ठीक होने का मौसम रहेगा, बीमारियां ठीक होने के चांसेस देखने को मिलेंगे। तो अपने आप को पूरी कोशिश के साथ स्टेबल करने का प्रयास करिए तो आप बहुत ज़्यादा अच्छे और स्टेबल रहेंगे और आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत, कोई परेशानी नहीं रहेगी। इसी के साथ साथ ये महीना जो रहेगा ये थोड़ा सा अप डाउन का महीना रहेगा, एक तरह से रोलर कोस्टर चलता नजर आएगा, कुछ दिन अच्छे कुछ दिन खराब, बट ये है कि नेगेटिविटी बहुत ज़्यादा नहीं है। इस वजह से निराश न होकर के, आशावादी होकर के इस महीने को निकालने का प्रयास करिएगा, आपको अच्छे परिणाम जरूर देखने को मिलेंगे।
अब बात करते हैं वृषभ राशि के लिए। वृषभ राशि, ये समय काफी ज्यादा अच्छा है। करियर के लिहाज से बहुत अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे और आप कुछ अच्छा करने की कोशिश कर सकते हैं नवंबर के महीने में। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। व्यापार में हो चाहे जॉब में हो, दोनों ही तरह एंगल पर देखा जाए तरक्की के रास्ते यहाँ पर खुले हुए हैं और बहुत अच्छा रिटर्न यहाँ पर आप कमा सकते हैं, अच्छी यात्राएँ कर सकते हैं। इस तरह की भी योग यहाँ पर बन रहे हैं, तो लंबी दूरी की यात्राओं को करने का प्लान कर सकते हैं और साथ ही साथ कुछ पढ़ना चाहते हैं, कुछ नया सीखना चाहते हैं, उसके लिए भी कोशिश कर सकते हैं। ये समय जो है ये विवादों को सुलझाने का समय है, परेशानियों को दूर करने का समय है। वृषभ राशि, नवंबर के इस महीने का पूरा पूरा फायदा उठाइए और हर एक चीज को सही करने का प्रयास करिए। अपना सारा दिमाग पॉजिटिविटी की तरफ लगाइए, आपको अच्छा परिणाम जरूर देखने को मिलेगा। किसी भी तरह की कोई निराशा आपको नहीं होगी। अब बात करते हैं मिथुन राशि के लिए। मिथुन राशि, ये समय बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव समय यहां पर देखने को मिलता है, बट कुछ चीजों पर ध्यान भी बहुत ज्यादा रखने की जरूरत है। मेहनत करने पर अच्छा परिणाम जरूर प्राप्त होगा, परंतु मेहनत आपको जरूर करनी है, इस बात का ध्यान रखिएगा। शेयर मार्केट में अपने आप को जाने से बचाइएगा। शेयर मार्केट बहुत ज्यादा अच्छा नहीं दिखाई देता। पैसों के लेन देन में थोड़ी सी सावधानी रखिएगा, लोग धोखा दे सकते हैं, तो वहां पर आपको थोड़ा सा ध्यान जरूर रखना है। स्वास्थ्य में देखा जाए तो थोड़ा सा आपको सावधानी रखकर चलने की जरूरत है। लापरवाही करने पर यहां पर नुकसान होगा, इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। तो मेक श्योर कि अपने कॉन्फिडेंस को लूज ना होने दें, अपने आप को नेगेटिव ना होने दें, जितना हो सके पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करें, आपको अच्छे परिणाम जरूर प्राप्त होंगे और किसी भी तरह की कोई नेगेटिविटी आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगली राशि है कर्क राशि। कर्क राशि, ये महीना थोड़ा सा मेहनत वाला महीना है। मेहनत के परिणाम आने में देरी हो सकती है, इस बात का ध्यान रखिएगा। निराश नहीं होना है, मेहनत में कमी नहीं लानी है, इस बात का पूरा पूरा ध्यान रखिएगा। जितनी मेहनत कर सकते हैं कर लीजिए, कर्म करें, फल की चिंता मत करिए। ये दिमाग में लाइन बिठा दीजिए और इस महीने को निकाल दीजिए, क्योंकि जितना मेहनत करेंगे जाते जाते रिटर्न उतना ही अच्छा मिलता ना नजर आएगा। बट शुरुआत में ऐसा लगेगा कि मेहनत का परिणाम नहीं मिल रहा, मैं मेहनत क्यों करूं। बट मेक श्योर मेरी बात को दिमाग में बिठा लीजिए कि मेहनत करते रहना है, कर्म करते रहना है, तभी जाकर के महीना अच्छा जाएगा। हर एक एस्पेक्ट में, बिजनेस में, जॉब में, करियर में, रिलेशनशिप में, अपनी डेली रूटीन लाइफ में यही पैटर्न फॉलो करिए, आपका महीना अच्छा जाएगा अगर आप ये पैटर्न फॉलो करेंगे। अपने आप को उत्साह से भर करके रखिए, कॉन्फिडेंस से भर करके रखिए, पॉजिटिव माइंडसेट रख करके चलिए, ताकि सेहत भी अच्छी रहेगी और आपको कोई परेशानी देखने को नहीं मिलेगी। अब बात करते हैं यहां पर अगली राशि सिंह राशि के लिए। सिंह राशि, ये समय करियर में थोड़ी सी बदलाव का समय लेकर के आता है। किसी तरह के बदलाव यहाँ पर पॉसिबल हैं और जॉब चेंज करना चाहते हैं तो कोशिश कर लीजिए, ये समय थोड़ा सा अनुकूल है। नए प्रपोजल्स आपको मिल सकते हैं, किसी की मदद से आपका काम बन सकता है, इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं।
चैलेंजेस उठाने का समय यहाँ पर नहीं है, रिस्क लेने का समय यहाँ पर नहीं है, बट सोची समझी और प्लान करके की गई चीज को लेकर के आगे बढ़ना यहाँ पर समझदारी रहेगा, इस बात का ध्यान रखिएगा। यहाँ पर सिंह राशि मतभेद से बचना है, पारिवारिक मतभेद को थोड़ा सा बचा करके चलें ताकि रिश्तों में किसी तरह की कोई कड़वाहट ना देखने को मिले। ये समय वाहन चलाते समय भी आपको थोड़ी सी सावधानी रखनी है ताकि किसी तरह का कोई नुकसान आपको ना हो, इस बात का भी विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। अब बात करते हैं अगली राशि कन्या राशि के लिए। कन्या राशि काफी ज्यादा पॉजिटिव समय है, सेहत के लिहाज से बहुत ज्यादा अच्छा समय दिखाई देता है। थोड़ा सा एलर्जिक इश्यूज का और मौसम परिवर्तन का ध्यान देंगे तो कोई ज्यादा परेशानी देखने को नहीं मिलेगी। पारिवारिक माहौल बहुत अच्छा दिखाई देता है, करियर ग्राफ काफी ज्यादा अच्छा दिखाई देता है, तरक्की दिखाई देती है, पैसा, पैसों से काम बनते हुए और पैसा आते हुए दिखाई देता है, इस तरह की योग यहाँ पर बनते हैं। तो इसीलिए ये समय जो है ये थोड़ा सा रिलैक्स करने का, अपने काम को अच्छे से करने का और अपने आप को आगे बढ़ाने का समय है। जितना आप अपने, अपने आप को आगे बढ़ाएंगे उतना ही अच्छे परिणाम भी आपको देखने को जरूर मिलेंगे। अब बात कर लेते हैं तुला राशि के लिए। तुला राशि, ये समय जो है ये आपके लिए मेहनत वाला समय है और मेहनत के साथ साथ समझदारी के साथ आगे बढ़ने का समय है। ओवरबर्डन लेकर के काम करोगे तो नुकसान में जाओगे। प्लान करके और एक एक चीज को मेंटेन करके काम करोगे तो अच्छा रहेगा। ट्रैवल करते समय बहुत सावधानी रखें, अपनी सेहत को लेकर के थोड़ा सा सावधानी रखें। एलर्जिक इश्यूज आपको हो सकते हैं, गले में खराश परेशानी आपको परेशान कर सकती है, इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। इस वजह से थोड़ी सी सावधानी रख करके चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। वैवाहिक जीवन में या पारिवारिक रिश्तों में देखा जाए तो समय अनुकूल है और परिवार को आप किसी तरह की खुशी प्रदान कर सकते हैं, इस तरह के भी योग यहाँ पर बनते हैं। बड़ों के आशीर्वाद से ये महीना आपका बहुत अच्छा जाएगा। बड़ों के सामने झुकने से आप छोटे नहीं होंगे, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो जितना हो सके बड़ों से आशीर्वाद प्राप्त करें, बड़ों को साथ लेकर के चलें तो आपको अच्छे परिणाम जरूर जरूर देखने को मिल जाएंगे। अब बात करते हैं यहाँ पर अगली राशि वृश्चिक राशि के लिए। वृश्चिक राशि, ये समय जो है ये आपके लिए थोड़ा सा परेशान करने वाला समय रहेगा। नवंबर का ये महीना आप अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार सकते हैं, इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। काम में थोड़ी सी सावधानी रख करके चलें, जल्दबाजी में किसी तरह का कोई भी डिसीजन ना लें, इस बात का ध्यान रखिएगा। जल्दबाजी में लिए गए डिसीजंस आपको परेशान करेंगे, आपको नेगेटिविटी की तरफ लेकर के जाएंगे और आपके काम में अन्य की रुकावटें देखने को मिलेंगी। इस तरह के योग यहाँ पर बनते हैं। तो इस वजह से आप सभी को थोड़ा सा सावधानी रखकर चलने की जरूरत है। ये समय संबंध बनाने के लिए काफी ज्यादा अच्छा है, नए संबंधों को स्थापित करने के लिए बहुत ज्यादा अच्छा समय है, पारिवारिक मेलजोल के लिए बहुत अच्छा समय है। तो अगर आप कोशिश करेंगे तो परिवार में सुख समृद्धि बनी रहेगी और एक अच्छे लेवल पे आप सभी को रिजल्ट देखने को मिल जाएगा, कहीं कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आएगी। स्वास्थ्य को लेकर के मैं जरूर कहूंगा कि स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं आएगी और रिकवरी के भी चांसेस यहाँ पर बनते हैं। तो एक अच्छे लेवल पे आप अपने आप को स्टेबल महसूस करते हुए नजर आएंगे।
अब बात करते हैं यहाँ पर अगली राशि धनु राशि के लिए। धनु राशि ये समय काफी ज्यादा पॉजिटिव है। ये महीना आप सभी को बहुत अच्छा परिणाम देता हुआ नजर आएगा। रुके हुए काम बनते हुए नजर आएंगे और पैसों की समस्याएं भी कम होते हुए और खत्म होते हुए नजर आएगी। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। पारिवारिक सदस्यों को लेकर के थोड़ी सी सावधानी जरूर रखें। पारिवारिक माहौल को बना करके चलें और परिवार में किसी की तबीयत खराब ना हो इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। साथ ही साथ आप सभी अपनी सेहत का भी पूरा पूरा ध्यान रखिएगा। आपकी सेहत को लेकर के भी परेशानियां यहां पर दिखाई देती है, तो सेहत में सावधानी रखेंगे तो किसी तरह की कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं देखने को मिलेगी। अब बात करते हैं यहां पर अगली राशि मकर राशि के लिए। मकर राशि ये समय बहुत ज्यादा अच्छा समय है, परंतु ये समय तभी अच्छा हो पाएगा जब आप थोड़ा सा मेहनत करेंगे और थोड़ा सा पेशेंस लेकर के आगे बढ़ेंगे। जल्दबाजी में किए गए निर्णय या जल्दबाजी में किए गए काम यहां पर आपको नुकसान ही देंगे। इस तरह के योग काफी ज्यादा बनते हैं। तो मेक श्योर कि आप जो भी काम करें वो अपने दायरे में रह करके, बिना रिस्क के और प्लान करके, आराम आराम से किसी की सलाह लेकर के ही करें तो आपके लिए ज्यादा अच्छा रहेगा। अपने आप को सिर्फ तनाव मुक्त रखें ताकि सेहत में कोई नुकसान नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं होगी। पार्टनर का साथ मिल जाएगा, परिवार का साथ मिल जाएगा, इस वजह से काम भी आसानी से बनेंगे और किसी तरह की कोई निराशा आपको नहीं होगी। अब बात करते हैं यहाँ पर कुंभ राशि के लिए। कुंभ राशि ये समय थोड़ा सा चैलेंजेस लेकर के आ रहा है। किसी काम में नकारात्मक परिणाम भी देखने को मिल सकते हैं, किसी काम में कोई रुकावट भी देखने को मिल सकती है और काम का प्रेशर आपके वर्क प्लेस पर आपको परेशान कर सकता है, विवाद उत्पन्न कर सकता है। इस तरह के भी योग यहां पर बनते हैं। पैसों को लेकर के भी थोड़ी सी सावधानी रखनी है, खर्चे पर कंट्रोल रखें ताकि कोई दिक्कत कोई परेशानी ना देखने को मिले और साथ ही साथ सेहत का भी पूरा पूरा ध्यान रखें। सेहत में भी कोई ना कोई परेशानी चलती रहेगी, इस तरह के योग यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बनते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि अगर आप थोड़ा सा ध्यान रखेंगे तो अपने आप को बैलेंस करते हुए नजर आएंगे। अब बात करते हैं अंतिम राशि मीन राशि के लिए। मीन राशि ये समय आपके करियर के लिए काफी ज्यादा अच्छा समय है। नौकरी में बदलाव चाहते हैं, बिजनेस में कुछ नयापन चाहते हैं तो इस समय में आप आराम से कर सकते हैं, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होगी। धन का सही इस्तेमाल करना बहुत जरूरी है। यहां पर अगर आपने धन का सही इस्तेमाल नहीं किया तो आपको परेशानियां हो सकती हैं। इस तरह के योग यहां पर बनते हैं। साथ ही साथ पारिवारिक माहौल को बना करके चलना बहुत बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पारिवारिक माहौल को बना करके चलेंगे तो आपको परेशानियां कम होंगी और आप एक अच्छे लेवल पे अपने आप को स्टेबल महसूस करेंगे। यहाँ पर परिवार को साथ लेकर के चलना और परिवार के साथ संयम बरतना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हेल्थ में अगर देखा जाए तो अप डाउन चलता रहेगा, कोई बड़ी दिक्कत कोई बड़ी परेशानी नहीं है, पर छोटी-छोटी चीज़ों को ध्यान रख करके चलेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा। किसी भी तरह की रिस्क ना लें और बहुत ज़्यादा अपने आप को स्ट्रेस में ना रखें, इस बात का विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा। उम्मीद करता हूं कि आप सभी इन सारी चीज़ों को करके अपने आप को पूरी तरह से बैलेंस करेंगे और अपने हर काम को अच्छे लेवल पे बनाने का प्रयास जरूर करेंगे। उम्मीद करता हूं 12 राशियों के लिए नवंबर का ये महीना खुशियां लेकर के आए और कोई दिक्कत कोई परेशानी ना देखने को मिले। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन पे जरूर से क्लिक करिएगा। कुछ भी पूछना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, अपने बारे में कुछ भी समझना चाहते हैं, आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। मैं पूरी पूरी कोशिश करूंगा आप सभी की हर संभव मदद यहां पर कर सकूं। धन्यवाद।